नमस्का दोस्तों एक बार फिर आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल डेमोक्रिटिक वायर में और आपके साथ मैं हूँ महेग आगे बढ़ने से पहले दोस्तों मेरी आप से अपील है कि वीडियो को जादा से जादा शेयर कर लें और चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर ले दोस्तों इस वक्त लगबख देश के सभी राजियों में चक्का जाम है ये जो चक्का जाम किया गया है ये किया है ट्रक और डंपर चालकों ने दरसल ट्रक चालकों ने ये जाम केंदर सरकार के नए हिट और रन कानून के विरोध में किया है इन सभी ट्रकों डंपर ड्राइवरों का कहना है कि ये कानून गलत है और सरकार इसे जल से जल वापिस ले ले इसी मांग को लेकर देश के लगबख सभी राजियों में ट्रक चालकों ने राश्ट्र व्यापी हरताल कर दी है दिल्ली, हरयाना, यूपी और मध्यप्रदेश से लेकर महराश्ट्र तक ट्रक रोग दिये गए हैं चालकों ने अपने अपने ट्रक सडकों के किनारे खड़े कर दिये हैं ट्रकों की लंबी कतारे लगी हुई है, इतना ही नहीं सड़ताल की वज़ज़ से कई जगाओं पर पेट्रोल पंपों पर गाड़ियों की लंबी लाइने भी लगी हुई है वहीं सड़ताल की वज़ज़ से पेट्रोल जो है वो पंप तक नहीं पहुँच पाएगा जिसकी वज़े से भारी संख्या में लोग पेट्रोल पंप पर पहुँच रहे हैं ये तस्वीर है महराष्ट की महराष्ट के नागपूर में भी हिट एंड रन कानून के खिलाफ ट्रक डाइवरों के विरोध प्रदर्शन के कारण पेट्रोल डीजल की कमी का डर लोगों को सताने लगा है इस वज़े से पेट्रोल पंपो पर भारी भीर लग गई है अब दोस्तों ये जानते हैं कि आखेर इस नाय कानून में है क्या जिसकी वज़े से ट्रक डाइवर्स का विरोध कर रहे हैं दोस्तों, अभी हाल ही में भारत सरकार ने इंडियन पैनल को appeals को बदल कर भारतिये न्याई सहीता नाम का नया कानून बना दिया है इसी कानून में प्रावदान है हिट एंड रन नए कानून का ये प्रावदान हिट एंड रन कहता है कि अगर सड़क धुरगटना में किसी की मौत हो जाती है और गाड़ी चालग मौके से फरार हो जाता है तो उसे 10 साल की सजा हो सकती है साथ ही 7 लाग रुपे का जुर्माना भी देना पड़ सकता है वही इस कानून के जानकारों का कहना है कि अगर हादसे के बार ड्राइवर रुपता है और पीरित को अस्पता ले जाने के बारे में सुचता है तो भीर उसे पीट-पीट कर माज सकती है और अगर वो नहीं रुकता तो फिर उसे 10 साल की सजा के साथ जुर्माना भी भरना पड़ेगा यही वज़ा है कि ट्रक ड्राइवर इसका विरोध कर रहे है ट्रक चालकों का कहना है कि ये कानून गलत है और सरकार को इसे जल से जल वापिस लेना चाहिए दोस्तों आप इस नए कानून पर क्या सोचते हैं हमें कमेंट कर जरूर बताइएगा इसी के साथ हमें भी दे दीजे इजाज़त अगली बार फिर करते हैं आपसे मुलाकात किसी दूसरी खबर के साथ तब तक के लिए आख खुश रहें मज़े में रहें और साथ ही अब जाते जाते ये वीडियो को भी लाइक जरूर करके जाएगा